डियर इस्टुडेंट आज मैं आपको क्लास थर्ड का जो हमारा चैप्टर था दार्थ इस ब्लू प्लैनेट उसका हमारा जो लास्ट टॉपिक रह गया था मुवमेंट्स ओफ दा अर्थ उसके वारे में आज इस चैप्टर इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे तो मुवमेंट क्या होता है पहले हम थोड़ा सा समझ लेते हैं जिस तरीके से एक एक जिस तरीके से की जैसे कि हमारे हाथ पैर ठीक है हमारी उंगलियां हमारी आईज क्या करती है मुवमेंट करती है ठीक है इसी तरीके से जो हमारी प्रत्वी होती है प्रत्वी का भी एक मु movement कैसा होता है एक होता है rotation और दूसरा होता है regulation ठीक है तो इन दो तरीकों से हमारी प्रत्वी movement करती है तो चलिए पहले हम rotation के वारे में जानते हैं तो rotation rotation the earth spins like a top around an imaginary line this line this imaginary line is called the axis जैसे हमारी जो प्रत्वी है माल दिग्ये ये प्रत्वी है ठीक है प्रत्वी पे एक imaginary line होती है और इस line पे क्या होती है इस नोक पे हमारी प्रत्वी है जो एक ही जगाप पे घूम गूमती है ठीक है और यह कैसे एक तो यह मतलब अपनी ही एक्सिस पर गूमती है और एक सूरे के चारो और भी चक्कड लगाती है ठीक है इस मुवमेंट ऑफ दा अर्थ इस कॉल रोटेशन जो यह मुवमेंट होता है हमारी प्रच्वी का वो रोटेशन कहलाता है और यह जो इमेजिनरी लाइन होती है इसी को ही हम एक्सिस भी कहते है ठीक है इट कॉस्ट डी एंड नाइट रोटेशन के कारण ही दिन और रात होते हैं चलिए पहले मैं आपको एक ग्लोग के माधियम से यह समझा देती हूं मान लीजे कि यह क्या हो गया जिस पर यह हमारी जो हो गय एक्सिस होगी और जिस पर हमारी प्रस्वी क्या करती है यह रोटेट करती है मतलब उसका एक रोटेशन होता है ठीक है और जो एक प्रस्वी रोटेट करती है यह वेस्ट से लेके इस्ट की और करती है ठीक है वेस्ट टू इस्ट करती है और जो इसका यह रोटेशन होता है ये 24 hours में complete one rotation होता है इसका थीक है तो चलिए तो हमने ये पढ़ा कि rotation के कालर ने day night होता है और जो hour earth हमारी जो प्रत्वी होती है वो rotate करती है west to east it takes 24 hours और one day to complete it one rotation और 24 hours जो एक दिन होता है उसमें ये अपना एक rotation complete करती है चलिए अब हमारा next है revolution moment में जो हमारा second है revolution उसके वारे में पढ़ते हैं हमारी प्रत्वी का जो second है revolution इसका जो प्रत्वी का second moment है उसके वारे में पढ़ते हैं तो while spinning on its axis वो earth also revolve around the sun जैसे हमारी प्रत्वी अपने axis पे rotate करती है वैसे ही उसी प्रकार जो हमारी प्रत्वी होती है वो axis पे rotate तो करती है लेकिन rotate करते करते उसका है वो सूर्य और शुरे के चारे और भी चकर लगाती है आप इस पिच्छर के माद ही हमसे देख सकते हैं जίसे प्रत्वी एक अपनी axis पे तो घूमी रही आए Market भूमते घूमते घूमते वो sun के भी चारो ओर चक्र लगा रही है ठीक है यह जो it is called revolution और इसी को ही revolution कहा जाता है the earth takes 365 14 days to complete one rotation around the sun जो हमारी प्रच्वी होती है जो जैसे की rotation जब rotation होता है तो वो 24 hours में होता है वैसे ही ठीक उसी प्रकार से जो हमारी प्रच्वी है उसको revolution जब वो सूरे के 4 और चक्कर लगाती है तो जैसे की day night होने में तो हमारो 24 hours लगते थे लेकिन जो हमारा इसमें जो हमारी प्रच्वी सूरे के 4 और चुक कर लगाती है उसमें 365 वन फोर्थ डेज कम लगते हैं और इसी के कारण हमारे जो revolution के जो हमारी प्रस्वी किया जो यह second movement होता है revolution इसी के कारण हमारे seasons भी change होते हैं ठीक है जैसे कि summer आता है winter आता है autumn आता है spring season आता है इस तरीके से हमारे मौसम चेंज होते रहते हैं रेवलिशन के कारण हमारे मौसम चेंज होते रहते हैं चलिए आगे पढ़ते हैं चलिए अब हम इस story के बाधियम से समझते हैं in Asian time प्राचिंग समय में people believe that the earth was flat लोगों का ऐसा मानना था कि जो हमारी प्रत्वी है वह समतल है बिलकुल flat है ठीक है it had steep ease और उसके किनारे है people fear that they would fall on the ease of the earth लोगों का ऐसा मानना था लोगों के अंदर ऐसा भै था डड़ था कि लगातार अगर हम प्राच्वी पे चलते चले जाएंगे तो एक दिन हम किनारे पे आके गिर जाएंगे इन 1519 में मतलब 1519 में मैलेगन एक जो एक नाविक था ठीक है पॉर्टुगीज सेलर टुक ओन ए लॉंग जर्णी उसने एक लंबी यात्रा स्टार्ट की प्राच्वी प्राच्वी तो प्रूब डाच्व नो वन कुट फॉल ऑफ दा अर्थ उसका उसने यह प्रूफ करने के लिए एक जर्णी स्टार्ट की थी कि जो प्रत्वी है उसका कोई मतलब उस पे से लोग नहीं गिर सकते या उसका मानना था किसका किनारा नहीं है ठीक ह it himself could not complete his journey कुछ कारण वस वो जर्णी को पूरा नहीं कर पाया बट इस क्यू जो उसके साती थे उस सेलर में या मतलब उस नाव में जो उसके साती थे उन्होंने continue कि उस यात्रा को to sail in one direction only और वो लगातार उस नाव को एक ही direction में बढ़ाते हुए आगे लेते गए after three years of sailing तीन साल बाद वो जब तैरते रहे मतलब नाव को मतलब sail कराते मतलब एक ही direction में आगे बढ़ते रहे they reach the same place तो वो एक उसी जिस जगा से उन्होंने यात्रा को start किया था Spain से वो उसी जगा पे जाके दुबारा से same place पे पहुँच गे from where had I started this way they sailed around the earth उन्होंने उनको उन्होंने क्या किया यह जो वी था उनका तो यह जो उन्होंने अराउंड उन्होंने प्रच्वी के चारो और चक्कर लगाया इट प्रूवड उन्होंने ऐसा प्रूवड किया जो यह नाविक था उन्होंने ऐसा प्रूवड किया that the earth was around had a noise प्रच्वी किनारा नहीं है तो इस तरीके से लिए सिस्टॉरी के माधियम साह आपने समझा गoking जो उन्होंने प्रच्वी और उसका कोई किनारा नहीं तो यह प्रच्वी यह जो हमारा अस्さいश्टी की जो फिर्स उप्र यह कंप्लीट हो गया है और इसका वर्क सीट मैं आपको PDF के माध्यम से मैं आपको भेज दूँगी थैंक यू